Hello everyone, welcome to our channel. मैं हूं ऐश्वर्या। तो प्राइवेट एरिया में दर्द, चुभन, टीसन, झुनझुनाहट जैसा दर्द होना, तो ये क्यों होता है? क्या ये डिलीवरी की ओर इशारा है? अगर ये दर्द सातवां, आठवां, नौवां महीना में या फिर pregnancy के शुरुआती समय में भी हो रहा है तो क्या डिलीवरी का इशारा है? सो गाइज, जब ये दर्द शुरुआती समय में होता है, शुरू के कुछ महीने में होता है, जैसे कि pregnancy आपने कंसीव किया है और अब आपको दर्द ये प्राइवेट एरिया में शुरू हो रहा है और ये दर्द काफ़ी ज़्यादा है, मतलब बियरेबल नहीं है, आप इसको सह नहीं पा रहे हो, कभी भी ये दर्द आता है चला जाता है, शुरुआती के महीने में है, तो ये एक हो सकता है कि आपकी pregnancy सही नहीं जा रही है और ये उसके लक्षण हो सकते हैं। इसके लिए आपको अपने pregnancy पता करने के लिए कि कैसा जा रहा है, ठीक जा रहा है या नहीं, आपको डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है। लेकिन अगर ये दर्द लास्ट ट्राइमेस्टर या लास्ट मंथ में हो रहा है, नौवें महीने में आपको प्राइवेट एरिया में दर्द शुरू हो रहा है, तो ये एक इंडिकेशन कहीं ना कहीं डिलीवरी का भी होता है। जब कॉन्ट्रैक्शंस शुरू होते हैं सातवें, आठवें या नौवें महीने में कॉन्ट्रैक्शंस लगातार आपको शुरू, तो ये अनुभव हो रहे हैं, तो ये हो सकता है कि आपके डिलीवरी का भी इंडिकेशन हो। अगर आपको सातवें महीने में या आठवें महीने में या नौवें महीने के कुछ दिन बीत गए हैं, उसके बाद आपको प्राइवेट एरिया में दर्द, चुभन, झंझनाहट, इस टाइप का आपको अगर दर्द फील हो रहा है और ये दर्द कॉन्ट्रैक्शन के साथ, मतलब कि इस सिर्फ प्राइवेट एरिया में नहीं, आपके बैक में, कमर में, आपके पेट के निचले सतह में, जांघों में साथ में दर्द आता है, सिर्फ नहीं कि प्राइवेट एरिया में दर्द हो रहा है, अगर साथ में दर्द आता है तो ये कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्शन या संकुचन के दर्द हैं। इस दर्द का यही है कि नौवें महीने में अगर ये दर्द आ रहा है तो ये बच्चेदानी का मुंह खुलना या फिर बेबी के ड्रॉपिंग, बेबी नीचे की तरफ जब खिसकने लगता है, बेबी का हेड डाउन हो जाता है, बेबी नीचे की तरफ जब खिसकने लगता है, बेबी ड्रॉपिंग जिसे हम कहते हैं, तो उसमें क्या होता है कि आपके प्राइवेट एरिया में जो है इसका भार पड़ता है, इसका लोड होता है, पेट के निचले सतह में इसका भार पड़ता है, कमर में पड़ता है, तो जिस कारण जो है ये दर्द आपको अनुभव होता है, ये संकुचन अनुभव होता है। अगर ये दर्द वहीं आपको ये संकुचन प्राइवेट एरिया में, पेट के निचले सतह में, जांघों में, कमर में ये दर्द तुरंत आता है, फिर अगर आप टहलोगे घर में फिर चला जाता है, तो इसका मतलब है कि ये सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्शन है जो कि ये बता रहा है कि आपकी डिलीवरी अब होने वाली है, जिसके लिए आपकी बॉडी अंदर खुद को तैयार कर रही है। अगर ये दर्द नहीं जा रहा है, मतलब ये कि आपके टहलने के बाद फिर वो दर्द आया, अब दिन में वो संकुचन दो से तीन बार या चार बार आ रहा है और अब उस संकुचन की जो जो अवधि है वो ज़्यादा देर तक है। पहले सेकंड्स में आते थे और चले जाते थे दिन में एक बार, लेकिन अब जो है वो ज़्यादा देर तक रह रहे हैं और ज़्यादा देर के लिए आ रहा है वो संकुचन। तो ये कहीं ना कहीं डिलीवरी का प्रसव पीड़ा शुरू हो गया है, ये इंडिकेशन देता है। अगर दर्द नहीं जाए टहलने के बावजूद, आपके एक्टिविटीज़ करने के बावजूद, तो ये असली प्रसव पीड़ा है और आपको हॉस्पिटल जाने के लिए तैयारी करनी होगी। जब ये दर्द कॉन्ट्रैक्शन के तौर पर आता है, वो कॉन्ट्रैक्शन होता है, प्राइवेट एरिया में कॉन्ट्रैक्शन हो आपको अनुभव हो रहा है, तो ये एक नॉर्मल होता है और इसमें आपको घबराने की बात नहीं है। सिर्फ करना ये है कि जब वो कॉन्ट्रैक्शन असली लेबर पेन में खुद को तब्दील कर देता है तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है, हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है। अब प्राइवेट एरिया के संकुचन को कम करने के लिए आप बटरफ्लाई योगा कर सकती हैं, टहल सकती हैं, गुनगुने पानी से स्नान कर सकती हैं, जिससे कि कॉन्ट्रैक्शंस कम हो आपके। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।